दोस्तों आज तक आपने grand vitara का बहुत सारा model देखा हुआ, लेकिन क्या आप इस model को देखे हो? जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ये है maruti suzuki का Zeta model जो कि वैल्यू ऑफ मनी है और इस कार की प्राइस इंडियन मार्केट के अंदर 13,91,000 रुपये के करीब रखा गया है, यानी 13.91Lakh की आपको देखने को मिल जाएगी। और ये एक्स शोरूम मैंने आपको बताई है, वहीं अगर आपको ऑन रोड प्राइस जानना है तो आप अपने एरिया के हिसाब से आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वैसे ऑन रोड प्राइस दिल्ली बताऊं तो sixteen lakh ten thousand five hundred eighty five rupees के आपको करीब पड़ने वाली है। और ये एसयूवी कार इंडियन मार्केट के अंदर best selling SUV in this segment में बन चुकी है अभी के टाइम में। और ये Zeta model है तो इसके अंदर आपको सनरूफ की ऑप्शन नहीं देखने को मिलती है, बाकी इसके अंदर आपको भर भर के फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। वहीं अगर इसके फ्रंट लुक से बात करूं तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इसका लुक काफ़ी ज़्यादा शानदार बनाया गया है। फ्रंट से ही आपको बड़ी सी सुजुकी की लोगों के साथ बिल्कुल नया फ्रंट ग्रिल देखने को मिल जाएगा, जिसके साथ आपको क्रोम की फिनिशिंग देखने को मिलेगी। बीच में आपको ब्लैक पियानो के साथ इसके ग्रिल को रखा गया है और इसके डीआरएल्स को देख सकते हैं, इसके हेडलैम्प्स के डिजाइन को देख सकते हैं, ब्लैक पट्टी के साथ घेरा गया है। इसके जो हेडलैम्प्स है उसको काफ़ी डेकोर अच्छा तरीके से किया गया है। इसके डीआरएल्स को ऊपर रखा गया है, हेडलैम्प्स को थोड़ा सा नीचे रखा गया है और यहाँ पे आपको ओआरवीएम भी टर्न इंडिकेटर दिया जाता है। प्लस इसको आप अंदर से ही फोल्ड कर सकते हैं और ये बॉडी कलर ही देखने को मिलेगा। यहाँ से कुछ लुक्स देख सकते हैं, काफ़ी शानदार लग रही है। लेकिन वहीं अगर इस गाड़ी को एक्सटीरियर से डुअल टोन बना दिया जाता तो ये गाड़ी के अंदर या गाड़ी के बाहर चार चांद लगाने वाली बात हो जाती है। फ्रंट से आपको एक स्किड प्लेट दिया जाता है जो कि सिल्वर में होगा और कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। गाड़ी की अगर लेंथ ब्रेथ की बात करूँ तो वो थोड़ा सा बाद में बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे साइड प्रोफाइल देख सकते हैं, काफ़ी प्रीमियम बनाया गया है। ऊपर आपको बडवाइजर है जो कि ब्लैक पियानो के साथ देखने को मिलेगा। इसके अलावा विंडो के चारों तरफ आपको क्रोम फिनिशिंग देखने को मिलेगी जो कि एक पतली सी लाइनिंग दी गई है, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। और ये साइड प्रोफाइल में आपको काफी खूबसूरत लुक के साथ नजर आ रही वाली है। नीचे आप देख सकते हैं आपको मोटी ब्लैक पट्टी देखने को मिलेगी, उसके साथ आपको क्रोम देखने को मिल जाएगा। टायर प्रोफाइल की बात करूं तो इस गाड़ी में आपको 215 यानी 215 और 60 की टायर यानी 60 की टायर दी जाती है, जो कि आर सेवनटीन के एलॉय व्हील्स के साथ लेस होने वाली है। प्लस इस गाड़ी के अंदर आपको अपोलो की टायर दी जाती है और एलॉय व्हील का डिजाइन भी काफ़ी बेहतरीन रखा गया है। बीच में आपको सुजुकी की बड़ी सी लोगो देखने को मिल जाएगी। फ्रंट के टायरों में आपको डिस्क ब्रेक दिया जाता है। जब फ्रंट के टायरों में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगा तो रेयर के टायरों में भी आपको डिस्क ब्रेक दिया जाएगा। कुछ इस तरीके से लुक आता है और रेयर के टायर को देख सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ी सी सिल्वर फिनिशिंग दी गई है जो कि गाड़ी को एक अलग लुक देता है। यहाँ से देख सकते हैं, ये देखिए भाई, ये काफ़ी खूबसूरत बनाता है यहाँ पे। और आगे से देखोगे तो यहाँ पे आपको क्रोम फिनिशिंग देखने को मिल जाने वाला है। तो ये देख सकते हैं साइड प्रोफाइल भी इसका काफी खूबसूरत बनाया गया है। इसके अलावा गाड़ी में एक और फीचर्स आपने देखा होगा जो मिसिंग है, वो है रूफ रेल, जो कि इस गाड़ी के अंदर आपको रूफ रेल नहीं दिया जाता, मतलब इस model के अंदर नहीं दिया जाता है। बाकी पीछे आपको एक वाइफर दिया जाता है, सुजुकी की बड़ी सी लोगो देखने को मिल जाएगी। पीछे आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा दिया जाता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि रिवर्स पार्किंग कैमरा दिया जाता है। बड़ी से टेल लैंप्स देखने को मिलेगा, पीछे ब्रेक लाइट दी जाती है।
ऊपर आपको स्पॉयलर्स पे आपको लाइट देखने को मिल जाएगी, नेक्सा है यहाँ पे मेंशन किया हुआ। और ये देख सकते हैं कुछ बैक प्रोफाइल जो कि काफ़ी खूबसूरत देखने में लग रही है। ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना दिया जाता है और ये है कुछ बैक प्रोफाइल। और पर्सनली मुझे इस गाड़ी का बैक प्रोफाइल ही काफ़ी बेहतरीन लगता है। और maruti suzuki की जो गाड़ियां अभी आ रही है उसके जो पीछे का लुक है वो काफ़ी बेहतरीन लुक में नज़र आ रही है। यानी कि अभी देख लो रिसेंटली लॉन्च हुई फ्रॉन्क्स एसयूवी जो कि काफ़ी बेहतरीन लुक के साथ रखा गया है और इससे कई ज़्यादा बेहतरीन उसका रियर लुक बनाया गया है।
तो ये
ये था इसका एक्सटीरियर का लुक जो कि फ्रंट से भी हमने देख लिया, साइड प्रोफाइल भी देख लिया, बैक प्रोफाइल भी देख लिया। तो ये था इसका एक्सटीरियर का जो डिजाइन था ये ओवरऑल बनाया गया है। लेकिन वहीं अगर लेंथ ब्रेथ और हाइट की बात करें तो इस गाड़ी की लेंथ रखी गई है 43-45 mm के करीब, ब्रेथ में ये गाड़ी 1795 mm के करीब रखा गया है और हाइट में ये कार 1645 mm के करीब रखा गया है। बिल बेस में ये गाड़ी 2600 मिलीमीटर के करीब रखा गया है। तो काफ़ी अच्छा खासा इसका लेंथ ब्रेथ और हाइट दिया जाता है और गाड़ी के अंदर आपको अच्छी खासी स्पेस भी देखने को मिल जाती है। लेकिन वहीं इस गाड़ी के इंजन की बात करते हैं तो आप लोगों को पता ही होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको इस वीडियो में कंफर्म करवा दूं कि इस गाड़ी के अंदर आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन दिया जाता है जो कि फोर सिलेंडर के साथ होगा और ये इंजन करीबन 101 bhp के करीब पावर और 136 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ये फाइव स्पीड मैनुअल गाड़ी है और टू व्हील ड्राइव के साथ इंडियन मार्केट में मौजूद है और इस गाड़ी के अंदर आपको पेट्रोल में माइलेज मिलने वाला है 21.11 के एमपीएल के करीब आपको माइलेज देखने को मिल जाएगा और फ्यूल टैंक में ये 45 लीटर की कैपेसिटी के साथ देखने को मिल जाएगी। तो काफ़ी अच्छी खासी ये गाड़ी पेट्रोल इंजन के साथ देखने को मिल जाती है और ये भी काफ़ी maruti suzuki ने टक्कर के साथ इंडियन मार्केट में इस गाड़ी को उतारा। इसके अलावा आप चलते हैं गाड़ी के अंदर, वहां देखते हैं क्या क्या फीचर्स दिया जाता है। तो सबसे पहले आपको एक रिक्वेस्ट सेंसर दिया जाता है यहाँ पे और जैसे गेट को आप ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको सारे विंडो कंट्रोल दिए जाते हैं और यहाँ डोर को ओपन करने के लिए यहाँ पे आपको क्रोम देखने को मिलता है। यहाँ से आप मीनर को सेट कर सकते हैं और सारे विंडो को यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने यहाँ से, यानी कि ये ड्राइवर साइड हमने ओपन किया है गेट को। और यहाँ पे ये देख सकते हैं ये जो डुअल टोन डिजाइन में दिया गया ना ये काफ़ी प्रीमियम है और ये लेदर टच के साथ है और यहाँ पे भी थोड़ा सा स्पेस दिया जाता है।
ये
काफ़ी अच्छी खासी बात है और इतनी बड़ी गाड़ी होने के बावजूद भी ये आपको बाईस इक्कीस के के एमपीएल के करीब माइलेज दे देती है, कंपनी क्लेम करती है। यहाँ पे आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन दिया जाता है। इसके अलावा इसके चारों तरफ आपको क्रोम फिनिशिंग देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सारे कंट्रोल्स दिए जाते हैं। अब स्टीयरिंग को देखते हैं तो इसके अंदर भी आपको सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे बड़ी सी सुजुकी की लोगो दिया जाता है, यहाँ क्रूज कंट्रोल के वगैरह के सारे सिस्टम दिए जाते हैं। नीचे से आप फोन वगैरह को पिक कर सकते हैं, वॉइस कंट्रोल के फीचर्स दिए जाते हैं इस गाड़ी के अंदर। और यहाँ से कुछ इस तरीके से लुक आपको देखने को मिल जाएगी स्टीयरिंग की। स्टीयरिंग में आपको लेदर लेफ्ट नहीं देखने को मिलेगा, ये आपको आफ्टर मार्केट या एक्सेसरीज पार्ट लगवा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी गाड़ी कितनी स्पीड चल रही है, आपकी गाड़ी के अंदर कितना फ्यूल बचा है और सारा स्पीड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ देखिए ये काफ़ी अच्छा टच दिया गया है और आपको काफ़ी अच्छा खासा टच इस गाड़ी के अंदर देखने को मिल जाएगा। बड़ी सी टच स्क्रीन डिस्प्ले दिया जाता है जो कि Android Auto, Apple CarPlay जैसे कनेक्टिविटी फीचर से लैस होंगे। यहाँ से ही आप अपने सिस्टम को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा सामने आपको एसी वेंट दिए जाते हैं और उसको कंट्रोल करने के लिए सारे बटन यहाँ पे दिए जाते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं चार्जिंग के लिए पॉइंट दिया जाता है, यूएसबी चार्जिंग के लिए दिया जाता है और फोन वगैरह यहाँ पे आप रख सकते हैं आराम से। गियर नॉक की बात करूँ तो यहाँ पे आपको लेदर लेफ्ट देखने को मिलेगा, गियर नॉक जो कि फाइव स्पीड मैनुअल के साथ है। इससे थोड़ा सा पीछे चले तो यहाँ पे देख सकते हैं हैंड ब्रेक दिया जाता है और यहाँ पे बोतल वगैरह रखने का ऑप्शन दिया जाता है। यहाँ पे आप बोतल वगैरह आराम से रख सकते हैं। पीछे चलोगे तो यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट दिया जाता है। आर्मरेस्ट के अंदर भी आपको थोड़ा सा स्पेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप अपने कुछ भी आप अपने खाने वगैरह को सामान को रख सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा खासा बात है, इस गाड़ी के अंदर आपको स्पेस भर के दिए जाते हैं और यहाँ पे आपको यूएसबी चार्जिंग वगैरह सब चीज़ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ऊपर आपको एक मिरर दिया जाता है और ड्राइवर साइड भी मिरर दिया जाता है, पैसेंजर साइड भी मिरर दिया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छी खासी बात है। ऊपर देखते हैं तो यहाँ पे आपको दो लाइट दी जाती है, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। इसके अलावा आपको सन ग्लासेस होल्डर दिए जाते हैं उसके नीचे, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे आप अपने सन ग्लासेस होल्डर को रख सकते हैं और ये काफ़ी अच्छी खासी बात है। और यहाँ पे जब आपके गाड़ी में बुजुर्ग लोग बैठते हैं तो हैंडल वगैरह दिया जाता है, जिससे पकड़ के आराम से गाड़ी के अंदर बैठ सके, यानी कि जो भी ब्रेकर आते हैं तो उससे आराम से बैठ सके, तो अच्छा कंफर्ट फील कर सके इस गाड़ी के अंदर। और ये था इसका लुक, ये देख सकते हैं गाड़ी को पूरा अंदर से डुअल टोन बनाया गया है और ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा छत बनाया गया है और ऊपर से भी काफ़ी अच्छा खासा बनाया गया है। तो इस गाड़ी की जितनी तारीफ की जाए उतनी ही कम है। इसके अलावा अगर आप इस गाड़ी को बुकिंग करवाना चाहते हैं तो आपको एक डीलर का नंबर दिए देता हूं, जिससे आपकी गाड़ी जल्दी से जल्दी, अगर आप इस गाड़ी को बुकिंग करवाते हैं तो आपको जल्दी से जल्दी वो गाड़ी दे सकें, क्योंकि वो डीलर इतने फास्ट हैं कि आपको जल्दी से जल्दी गाड़ी प्रोवाइड कर देंगे। तो आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, वो उसका उनका नंबर आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, तो वहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी हम पैसेंजर साइड बैठते हैं तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छा खासा टच दिया जाता है, जो कि गाड़ी के डुअल टोन कलर में है। और उससे थोड़ा सा नीचे देखोगे तो यहाँ पे देखो एसी वेंट दिया जाता है, यहाँ पे भी आपको विंडो कंट्रोल दिए जाते हैं और यहाँ पे भी सारे सेम फीचर्स देखने को मिल जाएगा। नीचे भी आप बोतल वगैरह रख सकते हैं। ग्लव बॉक्स को देखें तो यहाँ पे भी आपको अच्छा खासा ग्लव बॉक्स के अंदर स्पेस देखने को मिल जाएगा और बुकलेट वगैरह देखने को मिल जाता है।
अब भाई
थोड़े सा स्पेस की बात कर लेते हैं इस गाड़ी के अंदर, थोड़ा पीछे चल के देखते हैं कितना स्पेस है। यहाँ पे आपको एक साउंड दिया जाता है, यानी चारों डोर के साथ आपको एक साउंड देखने को मिल जाएगा, यानी फोर स्पीकर ऑडियो सिस्टम दिया जाता है। प्लस आपको सामने की तरफ दो ट्विटर देखने को मिल जाएगा। और ये देख सकते हैं यहाँ से स्पेस देखिए भाई, स्पेस के मामले में ये गाड़ी कैसी है वहाँ मैं आपको बताता हूँ। ये सीट थोड़ी सी पीछे है, फिर भी देख सकते हैं मैं बैठ के यहाँ देखिए मेरे को जो फील आ रही है ना भाई, वो मैं आपको शेयर नहीं कर सकता कि भाई कैसे शेयर करूँ। आपको काफ़ी अच्छा खासा फील आ रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं सिल्वर फिनिशिंग में दिया जाता है, जो कि थोड़ा सा टच दिया जाएगा। पीछे भी आपको एसी वेंट दिए जाते हैं और पीछे से भी आप फ़ोन को चार्जिंग कर सकते हैं, यानी यूएसबी केबल दिया गया है और यहाँ से आप आराम से फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाता है आर्मरेस्ट, जो कि विथ आपको कप होल्डर देखने को मिलेगा। यहाँ दो लोग बैठ के आराम से अपने पार्टी को एंजॉय कर सकते हैं। तो ये भी grand vitara के अंदर आपको ये फीचर्स देखने को मिल जाएगा, जो कि आराम से इस गाड़ी के अंदर एंजॉय करने के लिए आपको फीचर्स देखने को मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी खासी बात है। यहाँ पे एसी वेंट्स देख सकते हैं और यहाँ पे आप आईफोन के केबल से भी चार्ज कर सकते हैं, यूएसबी चार्जिंग भी दिया गया है उससे भी चार्ज कर सकते हैं।
और आईफोन का जो केबल दिया गया है टाइप सी का, वो भी इससे भी आप चार्ज कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी खासी बात है। और सामने आपको काफ़ी अच्छा खासा टच देखने को मिल जाता है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो गाड़ी ओवरऑल आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ऊपर आपको किसी तरीके का कोई सनरूफ नहीं दिया जाता, ये जेटा model है इसलिए। और आपको लाइट यहाँ पे दिया जाता है साइड साइड में, बीच में आपको किसी तरीके की लाइट नहीं दिया जाता। तो केवल आपको इसके अंदर तीन लाइट देखने को मिल जाता है। तो आपको ये गाड़ी ओवरऑल कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ये देख सकते हैं यहाँ से स्पेस, तो ये काफ़ी अच्छी खासी बात है। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर Subscribe करना, बेल नोटिफिकेशन को दबा लेना ताकि मैं आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो अपनी तरफ से लाइक और शेयर जरूर करना, जो भी आपके भाई बंधु इस गाड़ी को लेना चाहते हैं। प्लस मैंने आपको नंबर भी दे दिया है डीलर को, उससे डीलर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं और जल्दी से जल्दी इस गाड़ी को अपने घर ले जा सकते हैं। तो आपको अपना कीमती समय देने के लिए thank you so much, धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना और हाँ Subscribe जरूर करते जाना ताकि नेक्स्ट वीडियो आपके लिए काफ़ी बेहतरीन ला सकूँ।